दोस्तों कल मेरे जानपचान वाले बंदे का फोन आया और जैसे मैंने फोन उठाया उसने एक्दम पुछा उन्प जी आपको डर नहीं लगता? मैंने का क्या मतलब? कहता नहीं आप बड़े इंस्पिरेशनल और बड़े पॉजिटिव वीडियो बनाते हैं तो मुझे लगता कि शाइद आपको डर नहीं लगता? मैंने का बर किस बात का डर? कहता नहीं जी मैं दिन में दस बार डरता हूँ जब भी मुझे तोड़ी से लगता कि मेरे को कोई हरारत हो रही है तो मुझे लगता बुखार चड़ रहा है फिर मेरे गले में खराश होती है तो मुझे लगता कि कहीं मुझे कुरोना वायरस तो नहीं हो रहा है तो मैं आज जी मैं तो दिन में 20 बार हात होता हूँ, तो मैंने का, तुम social distancing maintain करके रखते हो, के तो हाँ, तुम यहन गहले में खराश हो सकती है, हल्की सी हरारत की feeling हो सकती है, लेकिन को रोना वाइरस तुम को नहीं है, अगर तुम यह सब चीजें करते होगे, जो KI हमसे कहा गया है तो वो तो नहीं हो सकता है तो गुला पर आपको डर नहीं लगता है आप positive बातें कैसे करते हैं मैंने का नहीं मुझे डर लगता है मुझे डर लगता है कि यह मेरी टांगों में डर्द हो रहा है work-out के या कभी शाम को दर्द होता है या मुझे कभी लगता है कि मुझे बुखार तो नहीं हो रहा मैं एक दो बर थर्वा मीटर से चेक भी करता हूं या मेरे गले में भी खराश होती है ये तो बड़ी सौभाविक वाते हैं जब कुरोना वाइरस नहीं आया था उससे पहले ये सब सिम्टम समको नजर आते थे पर हमारा सीधा ध्यान इस तरफ नहीं जाता था मगर मैं बहार जाता ही नहीं हूं और मैं हाथ धोता रहता हूं ये डर तो मन से निकाल दो क्योंकि जब हम छोटे होते थे जूट बोलते थे तो डर लगता था है कि नहीं होंवक नहीं करते थे तो डर लगता था अगर हम सब काम जैसे कि हमें कहा गए हैं वो करते थे तो डरने की कोई बात ही नहीं है बाकी यह तो human nature है स्वभाविक है कि शक हो सकता है कि कहीं कुछ मुझे तो नहीं हो रहा और यह सब को होता है इतनी दिनों से जो घर में बैठे हैं हम सब को यह शक की ब पॉजिटिव सोचिए जब डर लगे तो हाथ दोलो जब डर लगे थोड़ा भावान को याद कर लो जब डर लगे तो बोलो कि नहीं डरने की कोई बात नहीं सब ठीक हो जाएगा और हो जाएगा